अठारह के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के समय बैसवारा एक अवध प्रांत का एक जिला था। उस समय रायबरेली के जायस का प्रमुख नगर नसीराबाद में एक महान योद्धा राजा हरप्रसाद का जन्म कायस्थ कुल में हुआ, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के महानायक थे। राजा हरप्रसाद के पूर्वज कन्नौज के निवासी राय भीखम राय नसीराबाद रियासत के राजा थे। राय भीखम राय के वंशज कायस्थ कुल गौरव मुंशी बृजलाल के पुत्र राजा हरप्रसाद का जन्म सत्रह सौ निन्यानवे में हुआ था, जिनकी शादी रायबरेली के पहरेमू निवासी और सीतापुर के खैराबाद के नाजिम राजा गिरधारी सिंह की पुत्री से हुई। नवाब वाजिद अली शाह ने हरप्रसाद से प्रभावित होकर राजा की उपाधि से सम्मानित किया था। राजा हरप्रसाद जी ने अपनी जनता की सुख सुविधा के लिए कई काम किए। एक बार रायबरेली के अहिया रायपुर में सूखा पड़ जाने पर सात कुएं खुदवाए, परंतु पानी नहीं निकलने पर एक बहुत बड़ा तालाब खुदवाया जो चारों ओर दीवारों से सुरक्षित था, जिसके लिए एक लाला रेवती राम ने अपने पुत्र का बलिदान दिया, जिसके बाद इस तालाब को लाला रेवती राम तालाब के नाम से जाना जाने लगा। लॉर्ड डलहौजी के अत्याचारों से संपूर्ण अवध प्रांत में अपनी स्वतंत्रता के लिए गहरा असंतोष फैल गया था, जिसका प्रतिनिधित्व अवध प्रांत की महारानी बेगम हजरत महल ने किया। 20 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को लखनऊ में बेगम हजरत महल के नेतृत्व में क्रांतिकारी सेना ने रेजिडेंसी पर आक्रमण कर दिया और राजा हरप्रसाद ने अपनी सेना के साथ उनका साथ दिया। सिकंदरबाग और मूसाबाग की लड़ाई के बाद राजा हरप्रसाद ने बेगम हजरत महल को गोमती पार करा कर खैराबाद ले गए और वहां से उन्होंने ने बेगम हजरत महल को नेपाल पहुंचा दिया और वहां से वापस आकर फिर से अंग्रेजों से लड़ने लग गए। सीतापुर गैजेटियर में राजा हरप्रसाद को last wily and notorious governor of Awadh कहा गया है। भारतीय स्वतंत्रता के लिए सीतापुर में हो रहे एक युद्ध में उन्होंने 31 दिसंबर अठारह सौ सत्तावन को उन्होंने अपने प्राणों की आहुति देश को समर्पित कर दी। प्रथम स्वतंत्रता संग्राम अठारह सौ सत्तावन में अपने सर्वोच्च बलिदान देने वाले राजा हरप्रसाद को उनके बलिदान के लिए कृतज्ञ राष्ट्र की ओर से विनम्र श्रद्धांजलि।